उपचुनाफ की तारिख जैसे जैसे पास आती चली जा रही है वैसे ही वैसे जोबट विधान सभा में हलचल भी तेज होती दिखाए दी रही है जहां कॉंगर्स का चुनावी मैनेजमेंट देख रहे वधायक रवी जोशिया और बीजबी के लिए चुनावी मैनेजमेंट के जमदारी संभाल रहे वधायक रमीश मेंदोल्ड अपना अपना दम दिखाते हुए नजर आ रहे हैं देखिए ये खास रेपोर्ट जोबट वधानसभा में तेज होती चली जा रही उपचुनाव की हज़िए कॉंग्रस के लिए चुनावी मैनेजमेंट देख रहे विधायक रवी जोशी बीजेपी ने विधायक रवीश मेंदला को सौपी जीत की जिम्यदारी कॉंग्रस और बीजेपी के मैनेजमेंट मास्टर्स की साख दाव पर जोबट वधानसभा उपचुनाव की जंख को जीतने के लिए बीजेपी और कॉंग्रस दोनों ही दलों के दिगच अपना अपना दम लगाते हुए दिखाई दे रहे हैं वही दोनों ही दलों ने उपचुनाव के इस जंख को जीतने के लिए अपने-अपने मैनेजमेंट मास्टर्स को मैदान में उतार दिया है जहां कॉंग्रस ने विदायक रवी जोशी को चुनावी मैनेजमेंट के जम्यदारी सौपी है तो वही बीजेपी ने विधाय करमीश मेंदला को जीत के जम्मधारी सौपते हुए जोबट उप्चुनाफ के लिए प्रभारी बनाया है कॉंग्रस के मैनेजमेंट मास्टर पधायक रवी जोशी की बात करें तो कॉंग्रस के काफी सीनियर लीडर्स में एक रवी जोशी लगाता जोबट की जनता के बीच दिखाई दे रहे हैं जहां वे उप्चुनाफ में कॉंग्रस को जीत दिलाने के लिए हर संभव प्रयास करते हुए देखे जा रहे हैं उधर बीजेपी के मैनेजमेंट मास्टर वधायक रमीश मेंदुला इससे पहले भी कई चुनावों में अपने मैनेजमेंट का दम दिखा चुके हैं जहां मैन्दुला इससे पहले जाबुआ और आसपास के इलाकों में बतार प्रभारी बीजेपी को मजबूत करने के लिए बखुबी अपने भूमियका का निर्वहन भी कर चुके हैं वहीं अब मैन्दुला ने जोबट उपचनाव में बीजेपी को जीत दिलाने के लिए मैदान संभा लिया है जहां वे बीजेपी प्रत्याशी सुलोचना रावत को चुनाव जिताने के लिए हर संभव प्रयास कर रहे हैं कुल मिलाकर देखा जाए तो जोबट उपचनाव की जंग में बीजेपी और कॉंग्रेस दोनों ही दलों ने अपने अपनी मैनेजमेंट मास्टर्स को चुनावी मैदान में उतार दिया है जहां अप किसका मैनेजमेंट यहां अपना प्रभाव दिखाता है ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा ब्यूरर रिपोर्ट, MP News, जोबट